नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। तो आज के VIDEO LECTURE में हम ऐसे हेल्थ प्रॉब्लम और उसके सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे, जैसे कि आपकी स्किन के ऊपर इस तरह से फोड़े हो रहे हैं कि जिसको हम सिफिलिस का इन्फेक्शन कहते हैं। फिर यहाँ पे जो आप देख रहे हैं उस तरह से गोनोरिया का इन्फेक्शन हो रहा है कि आपने काफ़ी ज़्यादा मेडिकेशंस यूज़ की फिर भी ये इन्फेक्शन जो है वो ठीक नहीं हो रहा है। फिर आपकी ओरल कैविटी के अंदर आपके दांत में इस तरह से इन्फेक्शंस हो रहे हैं, वो भी ठीक नहीं हो रहा है काफ़ी समय से। फिर कान में इन्फेक्शन हुआ है और उसके कारण काफ़ी ज़्यादा पस फॉर्मेशन हो रहा है कि यहाँ पे जो हम देख रहे हैं कि कान में काफ़ी ज़्यादा हमें पस दिखाई दे रहा है। फिर पांचवा प्रॉब्लम हम देखें तो वो हो रहा है यूटीआई, कि आपने काफ़ी मेडिकेशंस यूज़ की फिर भी आपका यूरिन इन्फेक्शन ठीक नहीं हो रहा है। फिर स्किन के इन्फेक्शंस भी आपके ठीक नहीं हो रहे हैं। तो ये सभी हेल्थ प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने वाली बहुत अच्छी टैबलेट के बारे में सीखते हैं डिटेल में। तो हम सीखने वाले हैं लीजोफॉर 600 टैबलेट के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर और जानते हैं डिटेल में लीजोफॉर 600 टैबलेट के बारे में। तो ये जो सब टॉपिक्स है वो हम आज के VIDEO LECTURE के अंदर कवर करेंगे ये टैबलेट के बारे में। तो सबसे पहले उसका बेसिक समझते हैं। तो लीजोफॉर 600 ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम एंटीबायोटिक्स कहते हैं। तो लीजोफॉर्स जो है वो उसका ब्रांड नेम है और उसके अंदर जो सॉल्ट कंपोजिशन की हम बात करें तो लिनेजोलिड है कि जो 600 मिलीग्राम जितना ये एक टैबलेट के अंदर प्रेजेंट होता है। तो यहाँ पे आप उसके लेबल के ऊपर देख सकते हैं कि linezolid tablet as per IP 600 mg। फिर ये मेडिकेशन का और डीप क्लास देखें तो ऑक्साजोलिडिनॉन क्लास का ये एंटीबायोटिक ड्रग है कि जो बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ठीक करने के लिए यूज़ किया जाता है कि अगर कोई एंटीबायोटिक इफेक्टिव साबित नहीं हो रही है तो उस वक्त आपके पास ये एक लास्ट ऑप्शन रहता है लिनेजोलिड के टैबलेट का। तो इसके मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो ये जो प्रोडक्ट है लीजोफॉर 600 वो मैनकाइंड फार्मा की है। और मैनकाइंड फार्मा के बारे में मैं आपको बताऊँ तो ये एक इंडियन मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी है कि जिसका हेड ऑफिस जो है वो दिल्ली में है। तो अब यूज़ देख लेते हैं और ये एंटीबायोटिक के। तो लीजोफॉर्स जो है वो ब्रोंकाइटिस आपको होता है, फिर लंग्स में इन्फेक्शन होता है, न्यूमोनिया, गोनोरिया, सिफिलिस, कान में इन्फेक्शन हो रहा है, throat infection, UTI, bone, joint, skin, soft tissues, मतलब कि जितने भी टाइप के अलग अलग बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो रहे हैं और उसमें अगर कोई एंटीबायोटिक काम नहीं कर रहा है तो ये जो एंटीबायोटिक है वो ज़रूर से काम करेगी, मतलब कि काफ़ी यूजफुल एंटीबायोटिक ये साबित होता है।
अब उसकी लेबल की हम अच्छे से स्टडी कर लेते हैं। तो लेबल में सबसे पहले आप यहाँ पे देखो तो यहाँ पे आर एक्स लिखा है, मतलब कि ये प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है, प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही ये रिटेल में अवेलेबल होता है। और सॉल्ट कंटेंट उसका 600 मिलीग्राम है और इंडियन फार्माकोपिया के स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग टू ये टैबलेट को बनाई गई है। लीजोफॉर 600 यहाँ पे उसका ब्रांड नेम हो गया। और मैनकाइंड की भी यहाँ पे आप डिटेल देख सकते हैं कि जो उसके मैन्युफैक्चर है। फिर टैबलेट का हम टाइप देखें तो ये फिल्म कोटेड टैबलेट है और एक टैबलेट के अंदर लिनेजोलिड रहता है 600 मिलीग्राम, एक्सीपिएंट सफिशिएंट क्वांटिटी में रहते हैं और कलर उसके अंदर जो ऐड किया गया है वो है टिटेनियम डाइऑक्साइड। फिर यहाँ पे स्टोरेज कंडीशन खास आपको ध्यान रखनी है कि थर्टी डिग्री टेम्परेचर से कम टेम्परेचर में उसको स्टोर करना है और लाइट एंड मॉइस्चर से इसको प्रिवेंट करनी होती है। फिर इस तरह से स्ट्रिप पैकिंग में ये अवेलेबल होता है और एक स्ट्रिप के अंदर आपको चार टैबलेट्स मिलती है। वर्किंग हम देखें तो ये जो एंटीबायोटिक है वो कैसे काम करता है, तो एंटीबायोटिक स्पेशली टारगेट करते हैं बैक्टीरिया के ऊपर। तो ये जो हमारी मेडिकेशन है वो क्या करती है, तो बैक्टीरियल सेल में होने वाली जो प्रोटीन सिंथेसिस की जो प्रोसेस होती है उसको ये इनहिबिट कर देता है। तो क्या होता है कि अगर बैक्टीरिया के अंदर उनका जो प्रोटीन है वो प्रोटीन मान लो कि नहीं बनता तो आगे जाके वो जो सेल होता है वो अपनी ग्रोथ नहीं कर पाता, उनकी ग्रोथ जो है वो कम हो जाती है और उनकी ग्रोथ कम हो जाने के कारण उनकी संख्या भी धीरे-धीरे कम होने लगती है और बैक्टीरिया का जो इन्फेक्शन आपके शरीर में कम होने लगता है और धीरे-धीरे आपका प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाता है। पांचवा हम देखें तो डोज की स्टडी कर लेते हैं। तो 600 hundred M G once a day उसको लेनी होती है। Maximum two tablet per day के हिसाब से आपको लेना है और एक या दो टैबलेट पर डे जो है वो ले सकते हैं। सो हायर डोज में उसको कभी भी यूज़ ना करें। तो अब आप हमारी बुक भी परचेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बुक की डिटेल भी दिखा देता हूँ। तो हमारी जो बुक है वो अब अवेलेबल है कि जिसको आप ऑर्डर कर सकते हैं। तो बुक ऑर्डर करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। अब इसकी प्राइस हम देखें तो नवंबर 2023 के अकॉर्डिंग टू इसकी जो लेटेस्ट प्राइस है वो है वन फोर्टी टू रुपीज़। चार टैबलेट आपको मिलेगी एक पैकिंग के अंदर और पर टैबलेट हम प्राइस देखें तो अराउंड थर्टी फाइव रुपीज़ जितना होता है। साइड इफ़ेक्ट्स हम देखते हैं तो डायरिया हो सकते हैं, इसके कारण सिर दर्द हो सकता है, नोज़िया वॉमिटिंग मतलब कि उल्टी होना, पेट में दर्द होना और टेस्ट जो है वो चेंज हो सकता है और ब्लड सेल भी कम हो सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको एक बुक की डिटेल दिखा देता हूँ। तो बुक की डिटेल देखते हैं PHARMAROCKS की मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, PHARMAROCKS ऐप जो है वो डाउनलोड करनी है और PHARMAROCKS ऐप के अंदर आप जो है वो हमारी बुक को ऑर्डर कर सकते हैं। तो बुक का मैं आपको डिटेल दिखाता हूँ यहाँ पे। तो प्रिंटेड बुक अब अवेलेबल है, तो उसको आप ज़रूर से ऑर्डर कर सकते हैं। तो बुक का जो नाम है बीमारियाँ और उनका उपचार, तो ये वाली जो प्रिंटेड बुक है उसको आप ज़रूर से ऑर्डर करें PHARMAROCKS की मोबाइल एप्लीकेशन से ऊपर, या फिर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। नंबर जो है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में as well as pin comment में दे दूंगा। तो अब आते हैं टॉपिक पे और आगे समझते हैं लिजोफॉर 600 टैबलेट के बारे में। तो उसकी और कुछ साइड इफ़ेक्ट्स देखें तो उसके कारण आपको डायरिया, दस्त हो सकते हैं, हेडेक जैसे हमने देखा ये सब। फिर दूसरे कुछ साइड इफ़ेक्ट ये है कि डिजीनेस, नींद आना, आपके जो माउथ के ऊपर इस तरह से वाइट पैचेस जैसा बन सकता है। फिर इरिटेशन हो सकती है, बर्निंग हो सकती है, ईचिंग जैसी हो सकती है आपकी वजाइना के ऊपर, कि अगर कोई लेडीज़ इसको यूज़ करती है तो ये उनको साइड इफ़ेक्ट हो सकती है। और जो टंग होती है, हमारी जो जीभ होती है, उसका थोड़ा बहुत कलर चेंज होता है, तो इस तरह से मतलब कि वाइट पैचेस हो सकते हैं आपकी जीभ के ऊपर। फिर वार्निंग्स देखते हैं। तो वार्निंग ये रहेगी कि अगर आपको एलर्जी है लीजोफर्स की या फिर लिनेजोलिड की तो उसको यूज़ ना करें। अगर आप अल्कोहल यूज़ करते हैं तो अल्कोहल को यूज़ ना करें जब आप ये मेडिकेशन ले रहे हैं। अगर किसी को हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम है, किसी को किडनी रिलेटेड प्रॉब्लम है या फिर किसी का लीवर ख़राब है तो वो लोग भी ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। फिर आपके शरीर के अंदर सोडियम की मात्रा कम है और थायराइड हार्मोन्स आपके शरीर में कम है, मतलब कि आप थायराइड के भी पेशेंट हैं तो भी ये मेडिकेशन को यूज़ नहीं करनी चाहिए। प्रेगनेंसी कैटेगरी की हम बात करें तो इसकी प्रेगनेंसी कैटेगरी सी है, तो प्रेगनेंसी के दौरान इसको कभी भी आप यूज़ ना करें और अपने के जो गायनेकोलॉजिस्ट हैं उनकी एडवाइस ज़रूर से ले। अगर आप ये मेडिकेशन यूज़ कर रहे हैं तो खास कर ध्यान रखने की ये अनसेफ है, प्रेगनेंसी कैटेगरी सी है और सी कैटेगरी वाली कोई भी मेडिकेशन प्रेगनेंसी में नहीं लेते, तो ये खास ध्यान रखें। अब उसके कुछ ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस हम देखें तो यहाँ पे जो आप लिस्टेड मेडिकेशंस देख रहे हैं ये सभी दवाइयों के साथ लिनेजोलिड जो है वो ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस कर रही है। तो मान लो कि आप इप्राट्रोपियम ले रहे हैं तो उसके साथ लीजोफोर्स को यूज़ ना करें, तो ये दो कॉम्बिनेशन कभी ना बनाएं। ऐसे ही आप मान लो कि ऑन्डेनसेट्रॉन ले रहे हैं तो उसके साथ कभी भी कॉम्बिनेशन में लीजोफोर्स को यूज़ ना करें। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो मेरा ये वीडियो भी अच्छा लगेगा, तो यहाँ पे क्लिक करके आप मेरा ये वीडियो भी देख सकते हैं और ऐसे ही बहुत सारे मेडिसिन्स के बारे में नॉलेज जो है वो गेन कर सकते हैं। तो good luck and all the best.